वर्ल्ड कप जीतकर भयानक तूफान में फंसी team India. जी हां, वेस्टइंडीज में team India एक भारी मुसीबत में फंस गई है और ये मुसीबत क्या है अपनी रिपोर्ट में मैं आपको बताने वाला हूं। दरअसल वेस्टइंडीज में इस वक्त जो Barbados शहर है जहां पर team India और साउथ अफ्रीका के बीच फाइनल मैच खेला गया था, वो एक भयंकर हरिकेन जिसे तूफान कह लीजिए Beryl की जद में आ गया है। और अब team India और वहां पर मौजूद तमाम लोग जो कोई भी Barbados शहर में है वो इस तूफान की जद में है, संकट में है, मुसीबत में है। मौसम विभाग जो है लोकल वहां का, उसने एक चेतावनी जारी कर दी है कि ये तूफान Beryl जो है ये कैटेगरी फोर का कैटेगरी फोर का एक तूफान है जिसकी तीव्रता जो है वो 200 किलोमीटर की रफ्तार वाली हवाओं की हो सकती है। अपने आप में बताने की ज़रूरत नहीं है, हिंदुस्तान में भी इस तरह के तूफान आते हैं, आप जानते हैं कि कितने ज़्यादा डेवेस्टेटिंग होते हैं, कितने ज़्यादा मुश्किल हालात पैदा कर देते हैं, खतरा पैदा हो जाता है। तो ऐसे में जब ये तूफान आ रहा है तो Barbados में कर्फ्यू जैसे हालात हो गए हैं। बाजार हो या फिर स्टेशन हो, एयरपोर्ट्स हो, सब कुछ बंद है और इस वक्त ट्रांसपोर्टेशन पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी है। लोगों को घर में रहने की यहाँ पर चेतावनी जारी की गई है, उन्हें कहा गया कि घरों से बाहर ना निकले और यही वजह है कि जो team India है वो भी मुश्किलों में आ गई। अगर भारतीय समय अनुसार बात की जाए तो आज भारतीय समय अनुसार दोपहर दो बजे के आसपास जो Barbados है वहां पर तूफान के पहुंचने की आशंका, और अगर आप मान के चलिए कि अगर दो बजे ये तूफान आने वाला है तो भारतीय समय अनुसार, तो वहां पर पाँच छः घंटे पहले से ही वो हवाएं तेज़ हो जाती हैं और तूफान के पूरी तरह से पास होने के भी कुछ घंटे बाद तक वहां पर वैसे हालात रहते हैं जब तक चीज़ों को सामान्य नहीं किया जाता। तो इस वक्त team India के लिए थोड़ी सी मुश्किल बढ़ चुकी है और यही वजह है कि जो team India है वो आज देर रात तक, भारतीय समय अनुसार मैं बता रहा हूँ, आज देर रात भारतीय समय अनुसार होटल में ही रुकेगी, यानी कि वेस्ट इंडीज़ के अंदर Barbados में तब तक एक अगली सुबह हो चुकी होगी। तो team India के लिए यहाँ पर हालात है। और इस वक्त जो वेस्ट इंडीज़ से अपडेट्स आ रही हैं वो ये है कि टीम होटल जहां पर Barbados में team India रुकी हुई है वहां पर भी इस तूफान को देखते हुए ज़्यादातर स्टाफ को इमरजेंसी छुट्टी पर भेज दिया गया है या फिर वो लोग खुद छुट्टी पर चले गए। बहुत ही लिमिटेड रिसोर्सेज के अंदर इस वक्त टीम होटल के अंदर चीज़ें मैनेज की जा रही हैं। और team India से लेकर एक और अपडेट आई है कि जो भारतीय टीम है उसने जो अपना लास्ट डिनर किया था वहां पर उस वक्त उन लोगों को एक खास प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट के अंदर, होटल के अंदर भी कुछ सुरक्षित जगहें होती हैं, शायद ग्राउंड फ्लोर पर उनको या फिर किसी बेसमेंट में वहां पर रखा होगा, वहां पर उनको पेपर प्लेट्स में डिनर सर्व किया गया। बहुत लिमिटेड स्टाफ है, उस लिमिटेड स्टाफ के साथ में ही team India जो है इस वक्त अपने होटल के अंदर वक्त बिता रही है। तो करीब 24 घंटे team India के Barbados के होटल में काफ़ी मुश्किल रहेंगे। टीम को वापस लाने की जो बीसीसीआई उसने कोशिशें शुरू कर दी हैं। जो भारत से बीसीसीआई के अधिकारी world cup final में पहुंचे थे, बीसीसीआई प्रेसिडेंट है जय शाह हैं सेक्रेटरी, ये भी वहां पर इस वक्त वेस्ट इंडीज में ही फंसे हुए हैं। जो भारतीय journalist T twenty world cup cover करने के लिए वेस्ट इंडीज में मौजूद थे, वो भी भी वहीं पर फंसे हुए हैं। ऐसे में बीसीसीआई इन सभी को वापस लाने की कोशिश कर रही है और ये कोशिशें कैसी हैं, हालात सामान्य होने पर इन सभी को बीसीसीआई अपने खर्चे पर चार्टर्ड फ्लाइट से भारत लाएगी। और ये इस वक्त की बड़ी अपडेट है कि इस वक्त team India जो है उसको आ, कहा गया है कि भाई आप अपने होटल में रुकिए। शनिवार को आप जानते हैं कि भारतीय समय अनुसार देर रात को भारतीय टीम जो है उसने T20worldcup का खिताब जीता था और अब भारत आने पर जब team India वापस आएगी, ये भी रिपोर्ट आ रही है कि team India westindies से पहले दिल्ली आएगी, मुंबई नहीं जाएंगे खिलाड़ी। पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ में भारतीय टीम जो है, team India जो चैंपियन है, उसकी मुलाकात होगी और उसके बाद जो team India के खिलाड़ी हैं वो अपने अपने अलग-अलग डेस्टिनेशंस पे जाएंगे। लेकिन कुल मिलाकर ये बात आपको हम बता दें कि वर्ल्ड कप जीतने के बाद जो team India इस वक्त जल्द से जल्द हिंदुस्तान आने की इंतजार में है, जो फैंस उनको welcome करना चाहते हैं उनके लिए थोड़ा सा इंतजार लंबा खींचने वाला है, क्योंकि इस वक्त।